हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? चलिए आज आपको मैं बताऊंगी भगवान नंदी के कान में कहने से हमारी मनोकामना क्यों पूरी हो जाती है और भगवान भोलेनाथ उनकी बात क्यों मानते हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है। तो फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, वरना आप रीज़न नहीं जान पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये तो हम सभी जानते हैं भगवान भोलेनाथ एक ऐसे देवता हैं जो शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और उन्होंने कभी भी दैत्य दानवों में फ़र्क नहीं किया है। आप सभी ने देखा होगा, टीवी पे कहानियों में सुना होगा। तो आइए जानते हैं, नंदी महाराज के पिता थे शिलाद ऋषि। वो सन्यासी थे, ब्रह्मचारी थे। उन्होंने कब ब्रह्मचर्य व्रत का पालन किया था आजीवन। फिर उन्होंने सोचा यदि मैं नहीं रहूँगा तो मेरा वंश समाप्त हो जाएगा, इसलिए उन्होंने घोर तपस्या आरंभ कर दी। एक ऐसे पुत्र की कामना की जिस पर भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हो। उन्होंने घोर से घोर तपस्या आरंभ की। तब भगवान भोलेनाथ एक दिन प्रसन्न होकर उनके सामने प्रत्यक्ष खड़े हो गए और उन्होंने कहा, ऋषि जो भी तुम्हें आशीर्वाद मांगना है तुम मांग लो। तब उन्होंने कहा, भगवान भोलेनाथ, मैं एक ऐसा पुत्र प्राप्त करना चाहता हूँ जिस पर आपका आशीर्वाद हमेशा बना रहे। तब भगवान भोलेनाथ ने उनसे तथास्तु कहा और उन्हें एक ऐसे पुत्र की प्राप्ति हुई नंदी महाराज के रूप में, जिस पर भगवान भोलेनाथ का अपार आशीर्वाद था, असीम कृपा थी। फिर एक दिन शिलाद ऋषि के आश्रम में दो महान आत्माएं, महान ऋषि आए, जिन्हें भगवान भोलेनाथ ने ही भेजा था, जो भगवान भोलेनाथ के ही दूत थे। उन्होंने जब नंदी महाराज को देखा तो शिलाद ऋषि से कहा, आपका पुत्र यह अल्पायु है, शीघ्र ही इसकी मृत्यु हो जाएगी। इस बात को नंदी महाराज ने सुन लिया और वो मृत्यु के भय से कांपने लगे। तब उन्होंने निश्चय किया, मैं भगवान भोलेनाथ की शरण में जाऊंगा। और वो भगवान भोलेनाथ की शरण में गए और वहाँ पर उन्होंने भगवान भोलेनाथ की खूब सेवा की, खूब तपस्या की। तब भगवान भोलेनाथ ने उन्हें आशीर्वाद दिया कि तू अजर अमर रहेगा हमेशा, तुझे मृत्यु का दंड का भय कभी भी नहीं सताएगा। इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से नंदी महाराज अजर अमर हैं। वो नंदी महाराज भगवान भोलेनाथ की सवारी हैं। भगवान भोलेनाथ उन पर हमेशा प्रसन्न रहते हैं। नंदी महाराज हमेशा भगवान भोलेनाथ का ध्यान रखते हैं। ये हम सभी जानते हैं भगवान भोलेनाथ घोर तपस्या में रहते हैं, ध्यान में मग्न रहते हैं और हमारी बात सीधे उन तक नहीं पहुंच सकती है। इसीलिए हम सब लोग भगवान नंदी के कान में अपनी मनोकामना कहते हैं। भगवान नंदी हमारी बात भगवान भोलेनाथ तक पहुंचाते हैं और भगवान भोलेनाथ उन तक उनकी बात को सुनते हैं। उनको ये आशीर्वाद प्राप्त है, जो भगवान नंदी भगवान नंदी भगवान भोलेनाथ से कहेंगे उसे भगवान भोलेनाथ अवश्य मानेंगे, क्योंकि नंदी महाराज भगवान भोलेनाथ के बहुत प्रिय हैं। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा जहाँ पर भगवान भोलेनाथ का मंदिर होगा वहाँ पर नंदी महाराज की मूर्ति अवश्य होगी। तो सबसे पहले भगवान भोलेनाथ का पूजन करने के बाद नंदी महाराज का पूजन अवश्य करें, उनके सामने दीपक जलाएं और उनके कान में अपनी मनोकामना बोलें। मनोकामना कहने का तरीका ये है, सबसे पहले भगवान भोलेनाथ के सामने तीन बार तालियां बजाइए। उसके बाद भगवान भोले नंदी के कान में ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जय माँ गौरी, जय माँ गौरी कहिएगा। भगवान भोलेनाथ का नाम सुनते ही नंदी महाराज जाग जाते।
और आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।